फादर का अपने बेटे के गर्ल्ट्रेंड के साथ अफेर हो जाता है अब आगे क्या होगा आज क्या हमारी मुवी डैमेज जो 1992 की एक होलिवड मुवी है इसमें हम देखेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा इसे चानल को बहुत सपोर्ट मिलता है और बीना किसी दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन केरेक्टर स्टीफन हमें दिखाया जाता है एक पॉलिटिकल ओफिस में काम करता है स्टीफन को प्राइम मिनिस्टर ने बुलाया वह उसे अब प्रमोशन मिलने वाला है उनके साथ जब उसकी मिटिंग होती है तो उसके वह बहुत प्रेज करते है वो अपने काम में बहुत अच्छा था स्टीफन के घर पर उसकी वाइफ और बेटी है उसका बेटा बड़ा हो चुका है और वो भी पॉलिटिकल ओफिस में ही काम करता है इसके बाद हमें स्टीफन के ओफिस में पार्टी दिखाई जाती है इस पार्टी में स्टीफन के बास एना आई उसकी बेटे की गर्ल्फरेंट वो अपने आपको इंट्रुट्यूस कराती है स्टीफन को एना पसन आई थे और इन दोनों में ओकोर्ट साइलेंस इस थे अब थोड़ा टाइम गुजर चुका है स्टीफन का बेटा मार्टीन ये अपनी गर्ल्फरेंट एना को लेकर लंज के लिए आता है यहाँ पर भी एना और स्टीफन ने दोनों अकोर्ट थे स्टीफन की वाइफ इंगरित को एना बहुत ही अजीब लगती है एना ने पूरे लंज तक उससे कोई भी बात नहीं की थी इसके बाद हमें दिखाया जाता है एक दिन एना स्टीफन को कॉल करती है उसने उसे एक लोकेशन और टाइम दिया स्टीफन वहाँ गया और डारेक्टली एना के साथ इंटिमेट हो जाता है फर्स सीन में जब यह मिले थे उसके बाद इनकी रिलेशनशिप डेवलोप हुई है एक दिन स्टीफन के पास उसका बेटा आया और वो बहुत ही खुश था कहता है मुझे पॉलिटिकल एडिटर की जॉब मिली है स्टीफन इसे सप्राइस्ट हो गया क्योंके बहुत बड़ा प्रमोशन है वो अपने बेटे के लिए बहुत ही खुश था अब इसी प्रमोशन के खुशी में सब फैमिली डिनर करते है मार्टिन के ग्रैंडपा उसके लिए खुश थे उसने इतनी प्रोक्रिस की थी उन्हें एना भी पसन आई एना को उसके फैमिली के बारे में पूछा जाता है कहती है मेरे फादर एक डिप्लोमेट थे उसकी मदर एक फ्रेंज है उसकी चार शादिया हो चुकी है उसकी फैमिली हमेशा मूव होती रहती थी अर्जेंडिना, अफरीका, रोम इस तरह से अलग-अलग कंट्रीज वो घुमे हुए है तीन साल पहले एना का ब्रेकप हुआ उसके बाद तो लंडन में ही रहती है इंग्रिद एना से बहुत सारे क्वेशन बूछती है जैसे क्या अपनी मदर से तुम मिलती हो क्या तुम्हारा कोई ब्रदर है एक्च्वल में एना कोई ब्रदर था पर उसने सुसाइड कर ली इंग्रिद ने पूछा ऐसा क्यों हुआ था एना कहती है को किसी से प्यार करता था एक कनवर्सेशन बहुत ही अजीब होगे तो जल्दी से मार्टिन एना को यहाँ से ले कर जाता है मार्टिन को कुछ काम था तो अपने ओफिस चला गया रात में स्टीफन एना के पास आता है वो कहता है हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा दिनर करते वक्त पूरे टाइम तक में तुम्हें पाना चाता था तुम्हें टच करना चाता था होल्ड करना चाता था एना कहती है तुम वरी मत करो मैं हमेशा यही रहूंगे इसके बाद passionately यह दोनों एक दुसरे के साथ intimate हो जाते है intimate होने के बाद एना अपने ब्रदर के बारे में और भी बाते कर रही थे वो कहती है मेरी family को बहुत बार move होना पड़ा मैं और मेरा ब्रदर हम दोनों है एक दुसरे का सहारा थे मेरा ब्रदर मेरे लिए possession हो गया वो मुझे सिर्फ उसके लिए पाना चाता था एना की ब्रदर ने प्यार की वज़े से suicide की पर यह प्यार वो एना से ही करता था एना ने कहा life में सबसे बुरी चीज जो हो सकती है वो अल्रेडी मेरे साथ हो चुकी है मेरे ब्रदर की जाने के बाद मैं बहुत ही तूट गई थी मेरे पास दो option थे एक तुम्हें वैसे ही रहती या आपने आपको खड़ा करती है damaged लोग यह बहुत ही dangerous होते है क्योंकि उन्हें फिर इसे उठना आता है एना स्टीफन से कहती है जो भी चल रहा है वो बहुत ही अच्छा है प्लीज इसे change मत करना स्टीफन के एक conference थी तो चाहता था यह उसके साथ एना आए पर एना उसे मना अगर देती है जब बात में स्टीफन की अपनी wife से बात हुए तो इसे पता चला कि मार्टिन और एना यह दुनों Paris गए हुए है स्टीफन इसके बाद अपने conference में तो गया पर उसका मन लग नहीं रहा था वो फिर अपना mind change करकर directly Paris आ जाता है उसने एना को call किया एक जगा पर मिलने के लिए पुलाया एना उससे मिली तुसे किस करने लग जाता है कहता है तुमसे बहुत प्यार करता हूँ तुम्हारे अलावा में कुछ भी जीज़ देख नहीं सकता एना कहती कि मुझे वापस जाना पड़ेगा मार्टिन अभी भी सो रहा है वो चली गई पर स्टिफन एना के होटेल में रूम लेता है उसने अपनी होटेल की खिड़की से देखा तो एना और मार्टिन ये दोनों intimate हो रहे थे स्टिफन को बहुत बुरा लगा वो बहुत रोता है स्टीफन घर आने पर नोटिस कहता है उसकी डॉटर का बॉइफरेंड घर पर आया हुआ था ये उसे बहुत ही अजीब लगा स्टीफन की वाइफ कहती है तुम्हारी बेटी प्यार में है आज जब स्टीफन फेस से ओफिस गया तो फेस से एना को कॉल करता है आज उससे सिर्फ इंटिमेट होने के लिए नहीं मिलना चाहता था ये दोनों मिलकर एक पार्क में आए एना कोई आइडिया अच्छा नहीं लगता वो स्टीफन के साथ सिर्फ बेट की रिलेशन्शिप ही रखना चाहती है इसके आलावा वो कोई भी इंटिमेसी नहीं चाहती सिर्फन कहता है मैं मेरी वाइफ को छोड़ दूँगा ये ही सब के लिए ठीक होगा एना कहती है तुम्हारे बेटी का क्या सिर्फन नहीं कहा कि वो भी ठीक हो जाएगा कोई भी प्रॉलम नहीं होगा एना कहती है कि वो हमेशा के लिए तुम्हें हेट करेगा तुम अपनी फैमिली लॉस्ट कर दोगे और किस वज़े से ताकि मेरे साथ रह सको मेरे साथ ब्रेकफास्ट कर सको ये सब ओल्रेटी तुम्हें तुम्हारी वाइफ के साथ मिल रहा है जो चीज तुम पाने की कोशिश कर रहे हो ये ओल्रेटी तुम्हारे पास है एना चाहती थी कि सब कुछ जो चल रहा है वैसा ही चलना चाहिए एक दिन स्टीफन का बहुत ही इंपोर्डन इंटर्व्यू था उसकी वाइफ ने पुरा देखा उसे कांगरेचुलेट करती है वो इसके पास आई कहा हम फर्स टाइम मिले थे तो तुम एक डॉक्टर थे चोटी चोटी चीजों में भी तुम बहुत ही परफेक्ट थे यही चीज उसे बहुत पसंद आई थे हम इन दोनों हस्बन वाइफ की रिलेशनशिप आज कर स्ट्रगल करती हुई देख सकते है वो सिर्फ एक साथ रहते है स्टीफन को एना के साथ जो पैशन मिलता है वो अपनी वाइफ के साथ नहीं मिलता एक दिन जब स्टीफन एना से मिलनी के लिए आया तो वहाँ पर पीटर आया हुआ था पीटर एना का बच्पन का फ्रेंड है वो बिना बताए आया हुआ था इसी वज़े से दोनों सप्राइस थे स्टीफन पीटर से बुझता है तुम उसे कब से जानते हो पीटर कहता है मैं उसे बहुत अच्छे से जानता हूँ वो आज कल मार्टिन के साथ बहुत ही खुश है यह वो डिजर्व करती है यहाँ पर इंडिकेट होता है कि पीटर को स्टीफन और एना के बारे में पता चल चुका था स्टीफन अभी तो यहाँ से चला गया था पर पीटर की जाने के बाद वो फिर से वापस आता है आना से पुछता है यह सब क्या था आना कहती है कि पीटर मेरा फर्स बॉर्फरेंड था एक दिन में उसके साथ डेट पर गई थी जब वो मुझे घर डॉप करने के लिए तो हम कार में किस करने लग गए यह सम मेरे ब्रदर ने देख लिया था वो बहुत जेलस हो गया वो मुझे सिर्व उसके लिए चाहता था उसने मुझे पूछा क्या तुम अब सब के साथ डेट पर जाओगी क्या इस वर्ल्ड को हमारे बीच में आने दोगी एना ने इस सारी बात को इगनोर कर दिया उसका ब्रदर दो तीन घंटे तक उसके डोर के बाहर था एना ने उसे कोई भी रिस्पॉंस नहीं दिया जब उसके ब्रदर की आवाज कम हुई तब उसने सुसाइड कर ली थी इस बात से एना बहुत ही शौक में थी इस गर में एना और उसके पैरेंस नहीं रहना चाते थे पीटर की फैमिली को जान दे थे तो उसी की पास गए एना गम में थी तो पीटर ने उसे सहरा दिया एना ने कहा पिटर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया था अपने गम में एना फर्स टाइम पिटर के साथ ही इंटिमेट हुई थी स्टिफन को एना के लिए बहुत ही पुरा लगा इंग्रित का बड़े था तो अपने फादर के पास हो जा रही थी अपनी पूरी फैमिली के साथ ये बड़े उस पेंट करना चाहती थी मार्टिन सेलिबरेट करने के लिए एना को भी लेकर आ रहा है इंग्रित को पसंद नहीं आता एना उसे ज़रा अजीब लगती है ये सब ग्रैंटपा के पास आये किस तरह से बच्पन में ये सब यहाँ आया करते थे इसके बारे में बाते हो रही थी मार्टिन कहता है बच्पन में सब कुछ बहुत ही परफेक्ट था पर फिर भी उसे खाली-खाली लगता था उसकी फैमिली हमेशा उसे एमटी लगी है उसमें कभी भी कोई भी जगड़े नहीं हुए जिस तरह से हर फैमिली में पैशन होता है ये कभी भी नहीं था इस बात के लिए वो अपने फादर को दोशी मानता है स्टीफन ने कभी भी अपनी फैमिली के उपर जादा ध्यान नहीं दिया इसके बाद नेक्स डे मार्टिन और एना साथ थे इन्हें देखकर स्टीफन जेलस हो गया मार्टिन अनॉंस करता है कि वो एना से शादी करने वाला है सिर्फ उसके ग्रैंड फादर ही उसके लिए खुश थे इंगरीत को भी एना पसन नहीं और स्टीफन का कुछ अलग प्रॉल्म है स्टीफन जब मार्टिन के साथ अकिला था तो उसे बुच्छता है कि आना ने तुमें डारेक्ली हा कह दिया वो कहता है कि हा मार्टिन ने अपने फादर को जो भी बुरा कहा इसके लिए उसे अपोलोजाइस करता है इसके बाद वो कहता है एना में कुछ अजीब साई सैडनेस है वो जब उसके साथ होता है तो एक क्यूर हो जाता है स्टीफन ने कहा यह तो नर्स की तरा लगता है मार्टिन समझाता है एना जब मेरे साथ होती है तो उसके एक अलग ही साइड है रात में सब के सो जाने के बाद एना और स्टीफन है फिर से एक दुसरे से मिले अंदर जाकर इंटिमेट हो गए एना के रूम से जब स्टीफन बाहर आया तो उसकी डॉटर ने देख लिया था अले दिना कर वो अपनी डॉटर को समझाता है कहता है तुम्हारी मदर और मुझे हम दोनों को एना अच्छी नहीं लगती मार्टिन से शादी से पहले हमें उसे बात करनी थी इसी वज़े से मैं गया था डॉटर भी ये सब बात समझ जाती है फिर भी डर है कि शाद उसे कुछ ना कुछ तो पता है अब नेक्सिन में एना की मदर मार्टिन की फैमिली से मिलने के लिए आई हुई है एना की मदर सप्राइस थी कि मार्टिन एक बहुत ही अच्छा लड़का है वो कहती है कि एना की यूजओल चोईस से तुम बहुत ही different हो वो हमेशा बहुत ही घटया लड़कों को date करती है यही बाते करते करते थोड़ी देर में एना की मदर ने एना के ब्रदर के बारे में बाते निकाली वो कहती है एना का प्रदर और मार्टिन ये दोनों बहुत ही सेम दिखते है ये बात सब के लिए बहुत ही आजीब थी एना अपने मदर पर चीड़ गई क्योंकि उसे सब्जेक नहीं निकालना चाहिए था एना की मदर को बहुत ही बुरा लगा कि लंज उसकी वज़े से बरबात हो गया स्टीफन एना की मदर को उसके होटेल तक छोड़ने के लिए आया मदर कहती है एना आज कल बहुत ही खुश है इसी वज़े से ये सब बरबात हो जाए ये सही नहीं होगा स्टीफन कहता है कि आप किस बारे में बात करे हो एना की मदर ने का मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ पता है लंज पर तुम्हें एक दूसरे को देख भी नहीं पा रहे थे मदर कहती कि जो भी चल रहा है इसे अभी क्या भी बन करतो वरना इसके कंसिक्वेंसे बहुत ही बुरे होंगे स्टीफन ने फिर एना को कॉल किया कहा हमारे बीच में जो भी चल रहा है क्या हम अब खतम कर डालेंगे यहीं मार्टिन और तुमारे लिए दोनों के लिए सही है इसके बाद स्टीफन मार्टिन से मिलने के लिए आया मार्टिन की डेश पर उसकी एना की और स्टीफन की फोटो थी इसे स्टीफन देख रहा था मार्टिन कहता है अगर आप चाहो तो इस फोटो करक सकते हो स्टीफन ने आज कन्वेस किया कहा तुम्हें जो भी लगता है यह सब कुछ सही है हमारे फैमिली पर मैंने ज़ादा फोकस नहीं किया था मुझे लगता था कि लाइफ मैं सब चीज़ें में कंट्रोल कर सकता हो परे सही नहीं था तुम स्मार्ट हो तुम्हें इसके बारे में उल्रेड़ी पता है और मेरे कलीप भी मेरे साथ काम करे हैं। हम देखते हैं इंगरीट के पास स्टीफन की फ्रेंड थे। उसे पता चल गया स्टीफन उसे जूट कह रहा है। स्टीफन आजकल बहुत ही डिस्टव था और अभी अभी इंग्रीद को पता चला यह उसे प्रमोशन मिला है फिर भी हो सैड था तो उसके पास आई उसने पूचा कि क्या हुआ है स्टीफन कहता है यह शायद मैं प्रमोशन नहीं चाहता उसके साथ जो भी चल रहा है उसे एक सेपरेट घर लिया था स्टीफन ए घर जाकर देख कर आया एक दिन फिर से मार्टिन एना को लेकर घर आया था जब एना और स्टीफन अके रहे थे तो एना कहती है अगर मुझे तुमसे दूर होना होता तो एं मार्टिन से शाधी नहीं करती है वो स्टीफन के पास रहना ज जाती है इसी वज़े से वो मार्टिन से शादी करने वाली है इन्होंने डिसाइड किया और फिर से एक दिन वो एना की घर पर मिले यह जब दोनों इंटिमेट हो रहे थे तभी एना को ढूंते हुए मार्टिन वहाँ पोच गया उसने डोर खोल कर इन्हीं इंटिमेट होता द बहुत रोया अब एक्च्वल में यहां हुआ क्या यह पुलीस की वज़े से सब को पता चल गया रात में स्टीफन घर पर आता है उसकी वाइफ ने अपने आपको हर्ट कर लिया था वो गुच्छता है कि तुमने ऐसा क्यों किया वो कहती है यह दर्द बहुत ही जादा है इसमें को हैंडल नहीं कर सकते हैं इंग्रित ने कहा मार्टिन को एना के फ्लैट के बारे में पता नहीं था पर होमोनन ने घर पर कॉल किया मार्टिन के लिए सप्राइस था तो यही फ्लैट देखने के लिए गया स्टीफन और एना के आने का टाइम और मार्टिन के बहाँ जाने ही का टाइम, ये सेम हो गया इंगरित ने कहा, ये कोई से डंस था, अगर उसे पता नहीं चलता तो ये हमेशा चलता रहता तुमने अपने आपको मार क्यों नहीं डाला तुम इतने बुरे भी नहीं हो सकते वो रोने लग गई, तो स्टीफन उसे गोलिया देता है, वो कहती है मुझे मेरा बेटा वापस चाहिए अगली सुबा जब वो उठी, तो स्टीफन उसके पास था, हमें एक दूसरे से कभी मिलना ही नहीं चाहिए था क्या कभी तुमने मुझे प्यार किया था क्या मुझे कभी तुम एट्रेक्टेड थे स्टीफन इस पर कुछ भी आंसर नहीं कर पाता आज उसे अपनी जॉब से रिजाइन करना पड़ा, अब वो फिर से एना से मिलने के लिए आया हुआ था वहावर एना की मदर थी वो कहती है, कि एना यहाँ से चली जा चुकी है, एना की मदर कहती है, वो पिटर से मिलने के लिए उसके पास गई है, स्टीफन ने फिगर आउट किया, कि एना अभी भी यही है वो सब चेक करता है, तो एना बेडरूम में ही थी, वो उससे कोई भी बात नहीं करना चाहती थी इसके बाद मुवी में बहुत सारा टाइम गुजर चुका है, स्टीफन ने सब चीज़े छोड़ दी, हमेशा अलग-अलग जगा पर वो घुमता रहा उसने रियलाइस किया, कि हम हुमन्स कैसे बने है, हमारे पीज़े परपस क्या है, इस सब के बारे में नहीं जानता, जब आदमी प्यार करता है, तो जीज़ चीज़ को जान नहीं सकता, उसके थोड़े से करीब आ जाता है, प्यार के अलवा इस वर्ल्ड में कोई भी चीज़ मैटर नहीं करती, अब वो अकेला पड़ चुका है, मार्टिन ने उसे साथ ये मूवी एंड हो जाती है, स्टीफन है हमारा बहुत ही फॉल्डी कैरेक्टर है, उसका अभी भी भ्रहम है, कि अना से वो प्यार करता था, तो इसी वज़े से उसने सब कुछ किया, उसकी ब्यूटिफुल सी फैमिली थी, कुछ बल के लिए उसने सब कुछ बरबात कर दिया और फाइनली, वो अकिला था इसके सब कंसिक्वेंसेज अब उससे आगे की आने वाली लाइफ में भूगदने बढ़ेंगे प्यार तो हम सब को करना चाहिए, उसके लिए मेट हमें पता होनी चाहिए आज का वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दिजेगा मैं बहुत सारी मुविज लेकर आते रहे तो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दिजे और बेल नोटिविशन आइकन दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये